आइए कहानी वाचन के माध्यम से बच्चों में पढ़ने के कौशल को बढ़ाएं। ऐसी अनेक कहानियों के लिए सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़े रहें। लाइक के लिए धन्यवाद। एक बार की बात है, एक खरगोश था। खरगोश बहुत तेज दौड़ सकता था। उसे अपनी गति पर गर्व था। एक दिन खरगोश ने देखा कि कछुआ बहुत धीमी गति से चल रहा है। खरगोश कछुए पर हंसा और बोला, तुम इतने धीमे हो। मेरे प्रिय मित्र, तुम्हें अपनी गति पर बहुत गर्व है। चलो देखते हैं कि कौन तेज है, कछुए ने कहा। तो खरगोश और कछुए की दौड़ हुई। खरगोश बहुत तेजी से और बहुत दूर तक दौड़ा। थोड़ी देर के बाद खरगोश ये देखने के लिए पीछे मुड़ा कि कछुआ कहाँ है। कछुआ बहुत धीमी गति से चल रहा था और वो खरगोश से काफी पीछे था। कछुए को मेरे पास आने में बहुत समय लगेगा, खरगोश ने सोचा। खरगोश ऊबने लगा। उसने सोचा कि एक झपकी ले ली जाए। इस बीच उसने घास खाना शुरू कर दिया। खाने के बाद वो सो गया। कछुआ धीरे धीरे लेकिन लगातार खरगोश के पास से गुजरा। खरगोश अचानक जाग गया और उसने देखा कि कछुआ बस अंतिम रेखा को पार कर रहा है। खरगोश बहुत तेजी से दौड़ने लगा, लेकिन उसने बहुत देर कर दी थी। कछुआ पहले ही दौड़ जीत चुका था। अपने प्रतिद्वंद्वी को पहले से ही विजेता के रूप में पाकर खरगोश बेहद निराश था। सीख, धैर्य से काम करने पर ही सफलता मिलती है।